दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका Whatsapp Account hack हो गया है तो आपको उसके लिए क्या करना है। वैसे आपको तो पता ही नहीं होगा कि आपका Whatsapp Account hack है, लेकिन अगर आप किसी से पर्सनल चैट कर रहे हैं और आपको पता ही नहीं होगा, बीच में से कोई तीसरा पर्सन आप दोनों की चैट्स को पढ़ रहा होगा, तो चैट कौन पढ़ रहा है इसका भी आपको पता चल सकता है। और चैट वो नहीं पढ़ेगा आप आगे से, उसको आप लॉग आउट भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं। और आगे आपका अकाउंट कोई हैक ना करे उसके लिए मैं आपको टिप्स बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देख लेना। डायरेक्ट मोबाइल फोन की स्क्रीन पर चलते हैं और आपको सिखाता हूँ आपको क्या क्या सेटिंग्स करनी है आपके व्हाट्सएप अकाउंट पर। तो यहाँ पर व्हाट्सएप को ओपन कर लेते हैं। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट इन पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर ऊपर से थर्ड नंबर पर ऑप्शन दिखेगा लिंक्ड डिवाइस का, लिंक्ड डिवाइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर शो हो रहा है your device were locked out due to an expected issue, please relink your device. मैंने लॉगिन किया हुआ था मेरे इस व्हाट्सएप को दूसरे मेरे मोबाइल में, तो यहाँ पर शो हो रहा है वो मतलब एक तरह से लॉग आउट हो चुका है, तो मुझे ये नोटिफिकेशन आया है। अब आपको यहाँ पर किस तरह का ऑप्शन दिख रहा है, अगर मेरी तरह इस तरह का ही ऑप्शन दिख रहा है, लिंक डिवाइस ग्रीन कलर में शो हो रहा है और नीचे आपको कुछ भी ऑप्शन मतलब आपको कोई भी डिवाइस शो नहीं हो रहा, नीचे ब्लैक वाइट स्क्रीन है, ब्लैंक है, तो समझ लेना आपका व्हाट्सएप अकाउंट है जो हैक नहीं है, कोई भी आपकी चैट को नहीं पढ़ रहा है। लेकिन अगर आपको इसके नीचे क्रोम बना हुआ लिखा है दिखाई दे या फिर विंडोज लिखा हुआ या फिर मोबाइल लिखा हुआ, तो समझ लेना आपका जो ये व्हाट्सएप अकाउंट है कहीं पर लॉगिन है। मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा कि कैसा होता है जब आपको व्हाट्सएप अकाउंट किसी के मोबाइल में लॉगिन है, जब कैसा शो होता है। अभी फिलहाल मेरा लॉगिन नहीं है इसलिए शो नहीं हो रहा, मैं स्क्रीनशॉट लगाकर दिखा दूंगा इस तरह का शो होता है। आपको जैसे कोई शो हो रहा है यहाँ पर, तो आपको उस पर डायरेक्ट क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको लॉगआउट का ऑप्शन आएगा, लॉगआउट पर क्लिक करते ही आपका अकाउंट वहां से लॉगआउट हो जाएगा। अब ये होता कैसे है मैं आपको बता दूं कि आपका मोबाइल हो सकता है किसी पर्सन ने आपका लिया हो, चाहे दोस्त हो चाहे फैमिली मेम्बर, किसी ने भी आपका मोबाइल ले लिया। अब आपके मोबाइल में वो व्हाट्सएप की इस सेटिंग को ऑन करेगा और अपने मोबाइल में ऑन करेगा। एक क्यूआर कोड होता है, व्हाट्सएप वेब कैसे ओपन करें, मेरे मोबाइल चैनल पर वीडियोस भी है, देख लेना आप। उसमें क्यूआर कोड उसको ओपन करेगा और आपके व्हाट्सएप में से लिंक के डिवाइस पर क्लिक करके एक तरह से स्क्रीन लॉक भी मांगेगा और आपको उसका उसको आपका स्क्रीन लॉक भी पता है तो भाई व्हाट्सएप आपका ओपन कर सकता है। वो स्क्रीन लॉक ओपन किया, अब स्कैनर चालू हो जाएगा यहाँ पर, स्कैनर से उस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा और आपका व्हाट्सएप एक सेकंड में उस वाले मोबाइल में लॉगिन करके वो चला गया आपको मोबाइल वापस देकर। तो सबसे पहले आपको याद करना है कि मेरा मोबाइल व्हाट्सएप मोबाइल है जो मेरा किसने लिया था और किसने लिया तो लिया, किसी को मेरा स्क्रीन लॉक भी पता है या फिर आपकी फिंगर आप उसने आपसे लगवा ली, मतलब किसी भी तरह से आपसे मतलब एक तरह से इस सेटिंग को ऑन करवा कर उसने आपका व्हाट्सएप अकाउंट है जो हैक कर लिया है। इस तरह से आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा नीचे। अगर आपका नीचे कुछ भी शो नहीं हो रहा है समझ लेना आपका अकाउंट सेफ है। अगर शो हो रहा है तो उसको डायरेक्ट उस पर क्लिक कर देना, लॉगआउट का ऑप्शन आ जाएगा, लॉगआउट आपका हो जाएगा उस मोबाइल से, फिर आपकी चैट कोई भी नहीं पढ़ पाएगा। लेकिन हमेशा आपको एक चीज़ जरूर याद रखनी है कि आपको मोबाइल को किसी को देने से बचना है, कोई भी आपका जानकार पर्सन हो उसको मोबाइल देने से बचना है। अगर आपको बिल्कुल ट्रस्ट है उस पर तो ही देना, नहीं तो आपका अकाउंट वो हैक कर सकता है, आपको पता ही नहीं चलेगा। व्हाट्सएप क्या Instagram, फेसबुक सबको हैक कर सकता है, आपके मोबाइल को पूरे को हैक कर सकता है, जिसके ऊपर आपको ट्रस्ट नहीं है, क्योंकि आजकल ऐसे काम हो रहे हैं जिससे आपका पूरा मोबाइल एक तरह से हैक करके कोई भी लेके मतलब आपको वापस दे सकता है मोबाइल, लेकिन आपका पूरा डेटा अपने मोबाइल में ले सकता है। तो आपको मोबाइल को किसी देने, किसी को देने से हमेशा बचना चाहिए और कोई आपको एक तरह से स्क्रीन लॉक भी किसी को नहीं बताना चाहिए। और फिर भी और आपको सिक्योरिटी आपको खुद को ही देखनी है कि आपको किस तरह से मोबाइल को अपने सेफ रखना है। तो इस तरह से व्हाट्सएप अकाउंट को आपको हैक होने से बचाना है। हैक हो भी गया तो उसको लॉग आउट भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।